नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। Rajasthan की सियासी सत्ता में पायलट एक तरफ CM बनने के सपने देख रहे हैं तो दूसरी तरफ बीजेपी भी कांग्रेस की सरकार गिराने की। कांग्रेस की सरकार गिर भी सकती है, उसके लिए कुछ शर्तें हैं दोस्तों। आपको बता दें कि शर्तें ये रखी गई हैं सीपी जोशी के सामने हाई कोर्ट के द्वारा। उनकी बातों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, यह हाई कोर्ट है, सीपी जोशी की कुर्सी छीन लेगा, ये बात ध्यान में रखिएगा। सीपी जोशी विधानसभा के अध्यक्ष हैं, इक्यानवे विधायकों के इस्तीफे पर उनको फैसला लेना है। ये भी छोड़ दीजिए आप, अस्सी विधायक है, इक्यानवे हैं या बानवे, ये संख्या भी साफ नहीं हो रही है। कितने इस्तीफे सौंपे गए, उन इस्तीफों में नाम किस किस के थे, गहलोत के मंत्री ज़्यादा हैं, क्या पायलट को भी धोखा दिया था उस रात को किसी मंत्री ने, ये लिस्ट तक जनता के बीच सामने नहीं आई। तो यहाँ पर तीन ऐसे क्वेश्चन उठते हैं, तीन ऐसे सवाल उठते हैं जिनके तहत Rajasthan में सरकार गिर सकती है। पहला, विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी को तुरंत ही फैसला कर देना चाहिए सभी विधायकों के इस्तीफे पर, अगर वे इस्तीफे उनके पास मौजूद हैं तो। और वो तस्वीरें कैमरे में भी कैद हुई थी जब बसें भरकर उतरी थी सीपी जोशी घर के बाहर और हाथों में सबके कागजात थे और जाकर सीपी जोशी को सौंप दिए गए थे। दूसरा सवाल है, या तो सीपी जोशी खुद ही उन इस्तीफों को जनता के बीच उजागर करके यहां पर साफ कर दे कि इन इन विधायकों ने इस्तीफा दिया था, अब हाईकोर्ट तय करे, राज्यपाल तय करे या राष्ट्रपति तय करे कि यहां पर इस राज्य में क्या होना चाहिए। तीसरा बड़ा सवाल यह है कि क्या सरकार गिरती है तो उसमें सबसे बड़ी खामी किसकी होगी, कांग्रेस की खामी होगी या सीपी जोशी की? सीपी जोशी को पहले फैसला लेना चाहिए था, कांग्रेस पार्टी को दिए हुए इस्तीफे वापस ले लेने चाहिए थे। जो तीन बड़ी वजह सामने निकल कर आ रही है, तो यही वो शर्तें हैं जिसके आधार पर Rajasthan में सरकार गिर सकती है। पायलट CM बनने के सपने देखते रह जाएंगे, लेकिन Rajasthan में गिर जाएगी सरकार। और ये कब हो सकता है? भारत जोड़ो यात्रा खत्म होने से पहले। क्यों? क्योंकि हाई कोर्ट ने सीपी जोशी को दो हफ्ते से कम का समय दिया है। ये बात गौर करने वाली है कि भारत जोड़ो यात्रा भी करीब अट्ठारह दिन तक रहेगी, यानी दो हफ्ते चौदह दिन के अंदर सीपी जोशी को यह फैसला सुनाना है। कह सकते हैं कि इसमें बीजेपी एक बार फिर से खेल गई, क्योंकि बीजेपी ने दबाव बनाया हाईकोर्ट पर, हाईकोर्ट ने सुनवाई करी तुरंत ही और सीपी जोशी को यह सारी कार्रवाई करने की मांग की गई। कुछ शर्तें होती है इस्तीफा देने की। पहली, या तो आप किसी के द्वारा भिजवा रहे हो अपना इस्तीफा, दूसरी, या तो आप इंटरनेट के जरिए यहाँ पर अपनी इस्तीफे की जानकारी दे रहे हो, तीसरी, या तो खुद जाकर दे रहे हो। और ऐसे में धारा एक सौ तिहत्तर यहाँ पर कहीं ना कहीं सूत्र के अनुसार लागू होती है और तुरंत ही इस्तीफे को मंजूर कर लेना चाहिए और तुरंत ही इस्तीफे को मंजूर करते हुए उस विधायक की विधायकी छीनकर सरकारी सुख सुविधाओं से उसको वंचित कर देना चाहिए। लेकिन सीपी जोशी तो चुप्पी साधे थे, उनसे सवाल जब मीडिया करती थी तो वो धन्यवाद कहकर निकल जाते थे। तो इस बात को लेकर सवाल है कि क्या सीपी जोशी कांग्रेस की तरफ से तो नहीं है, क्योंकि सीपी जोशी है तो विधानसभा के अध्यक्ष ही, और विधानसभा में आखिर एक सौ दो सीटें कांग्रेस पार्टी की हैं, तो बचे अट्ठानवे सीटें तो निर्दलीय और यहाँ पर बीजेपी की आती है ना। तो ऐसे में सीपी जोशी को कहीं ना कहीं पक्ष और निष्पक्ष यहाँ पर फैसले नहीं बल्कि अपनी राय कानूनी तौर पर रखनी चाहिए। अब देखते हैं Rajasthan में सरकार क्या अल्पमत में आती है या सभी विधायक आके जनता के बीच माफी मांगे और अपने अपने इस्तीफे वापस ले ले, जैसा जितने जोश में उन्होंने इस्तीफे सीपी जोशी को सौंपे थे। अगला कदम क्या होगा सीपी जोशी का, ये देखना बेहद दिलचस्प रहेगा। बने रहिए चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।